Hi everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ प्रिया और मैं लेकर आ गई आप सभी के लिए फिर से एक और pick a card and pick a crystal reading लेकर। और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। एंड देखते ही देखते you know 2024 का जनवरी का मंथ भी इतनी जल्दी इतनी स्पीड से निकला है कि यकीन ही नहीं हो रहा। और मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ कि फेब मंथ आपके लिए कैसे रहने वाला है ये रीडिंग लेकर। एंड हमेशा की तरह यही देखेंगे इस रीडिंग में कि ऑल ओवर इस मंथ के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी आप लोगों की, आपकी लव लाइफ, आपका करियर, आपकी हेल्थ, जो भी यहाँ पे मैसेजेस मुझे मिलते हैं मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगी। साथ में क्या गाइडेंस है, क्या एडवाइस है आप लोगों के लिए, ये इस रीडिंग में देखेंगे। सो, यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं आप सभी के सामने। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे ट्रैवलर एंड साथ में है यहाँ पे ये क्लियर क्वार्ट्ज का stone. Okay, and option two के लिए है यहाँ पे एनिमल गार्डियन एंड साथ में है यहाँ पर ये पाइराइट का ब्यूटीफुल सा स्टोन। तो इन दोनों कार्ड्स में से या फिर स्टोन्स में से आपको जो भी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो, जिसकी भी एनर्जी से आप लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो, आप उसको अपने लिए चूज़ कर सकते हो। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइस याद रहे जनरल रीडिंग है, सो हो सकता है रेजोनेट करे, हो सकता है नहीं भी करे। सो आप सभी एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। एंड अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, तो अगर आप लोगों ने ये ट्रैवलर का कार्ड चूज़ किया है एंड साथ में ये क्लियर क्वार्ट्ज का स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं ये February का मंथ आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या कुछ लेकर आ रहा है, क्या कुछ गाइडेंस है, एडवाइस है आप सभी लोगों के लिए। सो ये कार्ड को यहाँ पर साइड से रख देते हैं एंड ये स्टोन को भी। ऑप्शन फर्स्ट, आप लोगों की जो एनर्जीज यहाँ पे इस वक्त है ना, बहुत ज़्यादा मछली हुई सी एनर्जी है, मतलब बहुत ज़्यादा जैसे उथल पुथल सी इस वक्त लाइफ में चल रही है। कहीं ना कहीं पीस की तलाश में हो, सुकून की तलाश में हो आप लोग। एंड February का मंथ आप लोगों के लिए सबसे पहली चीज़ जो लेकर आ रहा है ना, आपके जीवन में मायने बदलेंगे भाई। आप एक नई दिशा में जाने के लिए तैयार हो, एक नई दिशा में चलने के लिए तैयार हो। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हो सकता है कि पीछे छूट रही हो, लेकिन बहुत सारी नई चीज़ों की तरफ आप लोग आगे भी बढ़ रहे हो। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। खैर देखते हैं अभी क्या एनर्जीज़ हैं यहाँ पर। ऑप्शन फर्स्ट कैसा रहने वाला है ये February का मंथ आप लोगों के लिए। Option first, The High Priestess, okay, Knight of Swords, <clears throat> okay, the Tower. यही एनर्जी मुझे आप लोगों की फील हुई थी। The Hanged Woman, okay, and Six of Coins, okay. So option first कैसा रहने वाला है February का मंथ आप लोगों के लिए? थोड़ी सी यहाँ पे आप लोगों के जीवन में कुछ टफ सिचुएशंस इस वक्त चल रही हैं, कुछ अहम फैसले जैसे आप लोग लेने जा रहे हो अपने जीवन से जुड़े हुए, कुछ चीज़ें यहाँ पे जैसे डिसाइड होने वाली है कि आपकी डेस्टिनी अब आपको कहाँ ले जाने वाली है। कुछ बड़े फैसले यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए होते हुए देख रही हूँ इस मंथ में। ऑप्शन फर्स्ट, थोड़ी सी एनजाइटी भी है यहाँ पर आप लोगों को, थोड़ा बहुत यहाँ पे एनजाइटी, थोड़ा बहुत डिप्रेशन, यहाँ पे परेशानी भी है। ये भी मन में क्यूरियोसिटी है कि आगे क्या होने वाला है। बहुत हिम्मत आप लोगों को जुटानी पड़ रही है। पता नहीं यहाँ पे जैसे कोई रिजल्ट आने वाला है, कोई फैसला होने वाला है, कोई और पता नहीं क्या यहाँ पे चीज़ है ऑप्शन फर्स्ट, लेकिन कुछ तो ऐसा है यहाँ पे जिसने आपकी रातों की जैसे नींद उड़ा रखी है, चैन नहीं मिल पा रहा आप लोगों को, शांति नहीं मिल पा रही है, पीस नहीं मिल पा रही है, खुद को बहुत ज़्यादा स्टक फील कर रहे हो, डिप्रेशन से आई कि मैं जो करना चाहता हूँ या जो मैं करना चाहती हूँ मैं खुद नहीं कर पा रही हूँ, चीज़ें मेरे कंट्रोल में नहीं है, चीज़ें मेरे हाथ में नहीं है, मैं ये सारा कुछ यहाँ पर देख रही हूँ। लेकिन साथ ही साथ अब यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि you know हम बहुत कोशिश करते हैं अपनी लाइफ को कि हम हर चीज़ को कंट्रोल कर सकें, हम हर चीज़ को you know खुद ही सेट कर सकें, जैसा हम चाहें वैसे ही हमारे साथ हो। लेकिन हमेशा चीज़ें वैसी नहीं होती। हम कितनी कोशिश कर रहे हैं, हम कितनी मेहनत करते हैं, और फिर एक वक्त आता है ना कि जब हमें लगता है भाई हमारे हाथ में तो कुछ है नहीं है, और हम छोड़ देते हैं सब कुछ ईश्वर के हाथ में, भगवान जी के हाथ में कि भाई आप देख लो, हमारे बस में नहीं है, हम हमसे नहीं हो पा रहा है, है ना। और तभी चीज़ें जैसे अलाइन होना शुरू हो जाती हैं, तब वो मन, अन, मन आपके अंदर से जैसे वो एनजाइटी वो सब रिलीज़ हो जाती है, पीस, मन में शांति आ जाती है, मन में वो सुकून आ जाता है। तो वो चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है। कुछ लोग यहाँ पर आप लोगों के लाइफ में थोड़े से स्ट्रिक्ट हैं, थोड़े से रूड हैं, जिनकी वजह से आपको परेशानी होती है बार बार। कुछ टॉक्सिक लोग हैं यहाँ पर आपके जीवन में जिनसे आप करंटली डील कर रहे हो, और वहाँ पर भी ऐसी सिचुएशन हो रही होगी कि ना तो दूर जा पा रहे हो ना साथ रह पा रहे हो, कुछ ऐसी सिचुएशन है ना। लेकिन February का मंथ आप लोगों के जीवन में ऑप्शन फर्स्ट जैसे फैसले लेकर आ रहा है, यही चीज़ मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रही है। अब यहाँ पे कैसा है ना कि शुरुआती में आपको हो सकता है चीज़ों को एक्सेप्ट करने में, जैसे जब फैसला हो गया, डिसाइड हो गया कि अब कहाँ जाना है, क्या करना है, तो शुरुआती में जैसे एकदम से आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तकलीफ़ हो रही है, है ना, सिचुएशन को, चीज़ों को एक्सेप्ट करने में। लेकिन धीरे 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 यहाँ पे कैसा है कि आप कम्प्लीटली उसमें रम जा रहे हो, कम्प्लीटली सिचुएशन को समझ के, उसको अंडरस्टैंड करके वहाँ पे कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस भी हैं, ऑफ कोर्स मैं ऐसे नहीं कहूँगी, लेकिन आप वहाँ पर सेटल हो जा रहे हो फिर। और फिर धीरे धीरे यहाँ पर आपकी लाइफ में खुशी भी आ रही है, मैं ये भी देख रही हूँ, अबंडेंस भी आ रही है, हैप्पीनेस भी आ रही है। और ये जो स्ट्रेंथ आपको मिल रही है ना सब कुछ एक्सेप्ट करने की, ये कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी से मिल रही है, आपकी स्पिरिचुअल रूटीन से मिल रही है, या जो जो भी आप साधना कर रहे हो, आप ध्यान कर रहे हो, आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हो। कुछ लोगों को मैं बताऊं, ऑप्शन फर्स्ट शायद मेरी बात अच्छी नहीं लगे, लेकिन हो सकता है आप लोगों ने कुछ मैनिफेस्ट करा हो और वो आपको नहीं मिले। तो मैंने कोट पढ़ा था कि जब भी आपको मैनी you know आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी नहीं हो रही होती है ना, तो वो भगवान जी की आपके लिए प्रोटेक्शन होती है। हम तो मांग लेते हैं कि हमें ये मिल जाए, हमें ये मिल जाए, लेकिन फ्यूचर में उसके परिणाम क्या रहेंगे ये तो हमें नहीं पता, ये तो भगवान जी को पता है, आगे क्या होने वाला है ये तो सब उनको पता है, राइट। तो कभी-कभी हमारी मैनिफेस्टेशंस पूरी नहीं होती हैं, इसलिए मैं यहाँ पर कह रही हूँ कि कुछ टफ रियलिटीज़ को ऑप्शन फर्स्ट, पता नहीं किससे रीडिंग रेजोनेट करेगी, लेकिन ऐसे ही यहाँ पे आ रहा है कि कुछ टफ रियलिटीज़ को आप लोगों को एक्सेप्ट करना है और आप उनसे आगे बढ़ रहे हो। यकीन मानो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे फिर आप लोग खुश हो रहे हो। यहाँ पे आप एक बार you know मतलब जैसे स्पिरिचुअल पाथ पे मैं आपको आगे बढ़ते हुए देख रही हूँ, सब कुछ जैसे ईश्वर के हाथ में छोड़ दिया है और बहुत ही ब्यूटीफुली आप लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। बस आपको क्या ज़रूरत है धैर्य रखने की, थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा और अपने मन को शांत रखना पड़ेगा। और मुझे यहाँ पे पता है क्या सुनाई दे रहा है, जैसे वो कीर्तन होता है ना इस्कॉन में, कुछ वैसा मुझे यहाँ पे सुनाई दे रहा है। तो यहाँ पे बस क्या कहा जा रहा है, आपको अच्छा लगे आप मंदिर मस्जिद you know church gurdwara जहाँ पे भी हो, आप थोड़ी देर ऐसी जगह चले जाओ, थोड़ी देर रिलैक्स कर लो, थोड़ी देर ध्यान कर लो वहाँ पर, थोड़ी देर कीर्तन you know भजन, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्योर एनर्जी होती है, बहुत ज़्यादा अच्छा एनवायरनमेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन वहाँ पर रहती है। तो अगर आपके घर के आसपास कोई ऐसी जगह है आप डेफिनेटली वहाँ जा सकते हो। और देखते हैं यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट, देखते हैं आपकी हेल्थ कैसी रहेगी, ठीक है। Option first, ten of coins, health मुझे आप लोगों की अच्छी नज़र आ रही है, इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा बेटर मुझे आप लोगों की नज़र आ रही है। टेन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी एक तरीके से अबंडेंस की ही एनर्जी है, ग्रोथ की एनर्जी है, फर्टिलिटी की एनर्जी है। फैमिली का सपोर्ट यहाँ पर आप लोग के लिए रहेगा। You know आप बस ये कहा जा रहा है किसी को भी ना अपना दुश्मन नहीं समझो। कभी-कभी सबके हालात होते हैं, सबकी अपनी मजबूरियाँ होती हैं कि लोग कुछ डिसीज़न ले रहे होते हैं या फिर हमारे फैमिली मेम्बर्स ही कुछ टफ डिसीज़न ले रहे होते हैं। तो यहाँ पर बस क्या कहा जा रहा है, किसी को भी गलत ना समझो, ओके। और you know यहाँ पे कहा जा रहा है कि पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव ही सोचना है। आपके करियर के लिए देख लेते हैं option first, दी फूल, तो यहाँ पे भाई February के मंथ में आप लोगों के लिए एक नई शुरुआत है। आप लोगों के करियर में कुछ नए गोल्स यहाँ पर सेट कर रहे हो, कुछ नई प्लानिंग यहाँ पर आप लोग अपने लिए कर रहे हो, एक नए सफ़र की शुरुआत यहाँ पे है। ट्रैवलर का ही आप लोगों ने कार्ड चूज़ किया है। सो डेफिनेटली करियर में आप लोगों के लिए कुछ नया है, कोई नई जॉब, कोई नया काम या एक नई सिरे से ना फिर से शुरू करना चीज़ों को, ये भी हो सकता है। अब आपके रिलेशनशिप और देख लेते हैं। <clears throat> Option first, four of coins. Relationship wise ही शायद करंटली कुछ प्रॉब्लम्स आप लोगों की लाइफ में चल रही हैं। ऑप्शन फर्स्ट, और यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पर बस ये कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट की जिद छोड़नी पड़ेगी। अगर कोई ज़िद है आपके मन में ना, वो छोड़नी पड़ेगी, पता नहीं क्यों, लेकिन ऐसे ही मैसेज यहाँ पे कहा जा रहा है कि फ्लेक्सिबल रहना है आप लोगों को। और मुझे एक और मैसेज आप लोगों के लिए मिल रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी को हम चाहें तो वो भी हमें रिटर्न में चाहे। पता नहीं क्यों ये मैसेज मुझे मिला आप लोगों के लिए, लेकिन ऐसे ही मिला है। तो थोड़े सा फ्लेक्सिबल रहिए यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट। प्यार के मायनों को कंजस्टेड मत करिए, पता नहीं ऐसे ही यहाँ पे आपके लिए मैसेज मिल रहा है, ठीक है। और देखते हैं क्या गाइडेंस है आप लोगों के लिए ऑप्शन फर्स्ट। You know प्यार की एनर्जी ऑप्शन फर्स्ट बहुत प्योर होती है, बहुत निश्चल होती है, वो मांगती नहीं है, प्यार देना जानता है, है ना। तो यहाँ पर बस यही कहा जा रहा है कि प्यार के मायनों को छोटा ना करें, फ्लेक्सिबल रहें अपनी लाइफ में, ओपन रहें चीज़ों को रिसीव करने के लिए। मेमोरीज ऑफ लव, कुछ लोग शायद यहाँ पे रिसेंट ब्रेकअप से गुजर रहे हैं या कोई भी रीज़न हो सकता है। देखो ब्रेकअप का मैं ऐसे नहीं कहूँगी, हार्ट ब्रेक से गुजर रहे हो, किसी ने मना कर दिया, किसी ने रिजेक्ट कर दिया, किसी ने कमिटमेंट नहीं दी, या जिससे चाहते थे उससे बात नहीं हो पा रही है, है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। अब उसकी वजह से आपको क्या लग रहा है, मेरी तो पूरी दुनिया ही ख़त्म हो गई, मेरा तो सब कुछ ख़त्म हो गया। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे सोच रहे हैं कि अब मेरे पास कुछ नहीं बचा करने के लिए। तो यहाँ पे आप लोगों से कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट की याद रहे, अगर ईश्वर ने हमें धरती पे भेजा है ना, तो हमें कोई ना कोई you know purpose देकर ही भेजा है। हमारी आत्मा इस धरती पे आई है तो वो मानो या फिर नहीं मानो, सबका अपना एक पर्पस है, ठीक है ना। सबकी अपनी एक ड्यूटी है, सबका अपना एक कर्तव्य है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ढूंढो, लाइफ किसी के लिए नहीं रुकती है। और अगर यहाँ पे कुछ लोग ऐसे नेगेटिव सोच रहे हैं, you know मुझे बहुत गुस्सा आता है, और कुछ लोग आते हैं आप हमारी रीडिंग कर दो नहीं तो हम सुसाइड कर लेंगे, मतलब इस तरीके से वो लोग कर रहे होते हैं। तो खैर मैं वहाँ यहाँ पर नहीं बोलूँगी उन सारी चीज़ों को, लेकिन ऐसे करने से भी क्या होगा ना, वो तो और बुरी गत हो जाएगी आपकी।
है ना? ये ये दुनिया में तो फिर इतनी तकलीफ़ें नहीं है कि आप वहाँ जाकर झेलोगे जो फिर। ये जीवन मिला है ना, कहते हैं बहुत किस्मत से मिला है। कहते हैं ना इंसान कितनी you know चौरासी लाख योनियों के बाद उस इंसान का जीवन मिलता है, तो उसे ऐसे क्यों वेस्ट करना है रोने धोने में, परेशान होने में, है ना? एनलाइटनमेंट के लिए काम करो, अवेकनिंग के लिए काम करो। यहाँ पे कहा जा रहा है अपने जीवन को आधार दो, और आपका जो आधार है वो किसी और पे नहीं टिका। आपके जीवन का आधार, आपके जीवन का आधार टिका है आपकी वैल्यूज़ पे, आपकी मान्यताओं पे, आपके परसेप्शन पे। अपने रूट चक्रा के ऊपर काम करो और साथ में अपने थर्ड आई चक्रा के ऊपर काम करो, अपनी इंट्यूशन के ऊपर काम करो। ये चीज़ यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों से कही जा रही है। और अपना ध्यान रखना है भाई आप लोगों को बहुत सारा, ऐसे परेशान होने से काम तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है ना? खुश रहना है, खुश रहो भाई, खुश रहने की वजह तलाश करो। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। और देखते हैं <clears throat> क्या गाइडेंस है। Option first, magic guardian, unlock the magic within. Option first यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप कितने पावरफुल हो ना, आप कितने मैजिकल हो, ये आपको ही नहीं पता है। अपने अंदर के उस मैजिक पे बिलीव करो, है ना? यकीन मानिए ऑप्शन फर्स्ट, आप इस दुनिया में ना किसी you know किसी पर, वैसे हर कोई किसी पर्पस से आया है, लेकिन आप लोग बहुत स्पेशल पर्पस अपने लिए लेकर आए हो। यहाँ पे मुझे, क्योंकि हाई प्रिस्टिस की ही पहली एनर्जी थी, आप लोगों में से बहुत सारे लोग मुझे यहाँ पे हीलर नज़र आ रहे हैं, है ना? जैसे कैसे बोलूँ, मुझे यहाँ पे जैसे मीराबाई हुई, कितनी बड़ी भक्त हुई भगवान श्री कृष्ण की, मतलब वैसी काइंड ऑफ एनर्जी, बिल्कुल अपने आप में एकदम यूनिक, एकदम स्पेशल, सबसे अलग, सबसे जुदा, है ना? तो मैं यहाँ पे ऐसे नहीं कहूँगी कि सारे लोग हीलर ही बन जाएंगे, सारे लोग you know, लेकिन यस कुछ स्पेशल पर्पस है आपके जीवन का। तो अभी फ़िलहाल आप लोगों को अपने आप को you know समय देना है, थोड़ा सा हील करने के लिए थोड़ा सा वक्त देना है। अच्छे एनवायरनमेंट में रहो। जैसे मैंने कहा मुझे यहाँ पे मंदिर की घंटियों की आवाज़ आ रही है, मुझे कीर्तन की आवाज़ यहाँ पे सुनाई दे रही है, तो ऐसे एनवायरनमेंट में रहो, मंदिर जाओ, you know खैर जो भी आप रिलीजन से रिलेटेड हो, अपने अपने प्लेसेस पे जाओ, वहाँ ध्यान करो, भगवान जी से प्रेयर्स करो। ये चीज़ यहाँ पे आपसे कही जा रही है। एक और कार्ड देखते हैं यहाँ से। <clears throat> Okay, <laughs> see see beyond the current situation. यहाँ पे बहुत सारे लोग आगे जाके हो सकता है अकल्ट साइंस में आ जाएं, tarot रीडर बन जाएं, साइकिक रीडर बन जाएं, या अकल्ट साइंस की कोई और स्ट्रीम हो गई, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमोलॉजी, कुछ भी आप लोग सीखे समझें, या आप Crystals के साथ काम करें, लेकिन आपके अंदर एक हीलर छुपा है। आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है। आपको कहा जा रहा है कि अपनी इंट्यूशन की सुने। जब बार बार यहाँ पे एमेथिस्ट के ना वो टम्बल्स दिखाई दे रहे हैं आप लोगों के लिए। आप लोग चाहो अपने लिए तो एमेथिस्ट का या तो देखो ब्रेसलेट वेयर कर सकते हो, ठीक है। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो वैसे तो करो भाई, अच्छा रहता है, बहुत अच्छा रहता है, है ना। नहीं कर सकते हो तो फिर चाहे पेंडेंट वेयर कर लो, या छोटे-छोटे मुझे टम्बल्स ही दिख रहे थे स्पेशली आप लोगों के लिए, तो अपने पास एक टम्बल को लेके रखो। जब भी एंजाइटी हो रही है, जब भी परेशान हो रही हो, बस उसे हाथ में लेके बैठे रहो। आधे घंटे समथिंग you know आपको अच्छा फील होने लग जाएगा। ये, ये, ये मैजिक होता है क्रिस्टल का। तो बिल्कुल यूज़ करो Crystals को। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है, जो भी चीज़ को यूज़ करने का मन कर रहा है करो, लेकिन अपनी सिचुएशन से बाहर निकलो। Spirit fox, trust your talents in changing times. Okay, so यहाँ पे एक मैसेज आप लोगों के लिए दिया जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि समय बदल रहा है, समय किसी के लिए नहीं रुकता, समय अपनी स्पीड से बदल रहा है, तो आप समय के साथ बदलिए, खुद मत पीछे रह जाइए। दूसरी चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने, अपने अंदर ना कोई एक स्पेशल टैलेंट को डेवलप करिए। अगर है ऑलरेडी तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो फिर सोचो कि आप क्या है ऐसा जो सबसे अच्छे तरीके से कर सकते हो। जैसे कुछ लोग बहुत अच्छे डांसर हैं, पेंटर हैं, सिंगर हैं, राइट। तो ऐसे ही आपके अंदर ऐसा क्या है कि आप जो बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो, तो अपनी उस यूनिक क्वालिटी को ढूंढो, अपने उस टैलेंट को ढूंढो और उसके ऊपर फिर काम करो। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। यहाँ से और देख लेते हैं last option first, what do you need to release. तो वही फैब का मंथ, रिलीजिंग का मंथ आप लोगों के लिए रहने वाला है और काफ़ी सारी चीज़ों को आपको let go करना है, काफ़ी सारी <laughs> चीज़ों को रिलीज़ करना है, सरेंडर टू the divine. और यही मैसेज मैंने आपको इनिशियली दिया था कि जब चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं ना, हम भगवान जी को सरेंडर कर देते हैं, हम उनके ऊपर छोड़ देते हैं कि अब आप देख लो, हमसे नहीं हो रहा। और ये कार्ड एग्जैक्टली वही चीज़ एक्सप्लेन कर रहा है कि भगवान जी को अपनी दुख तकलीफ़ परेशानी जो है वो सरेंडर कर दो। और यहाँ पे फुल मून की एनर्जी है, तो मे बी जो फैब में फुल मून पड़ेगा, मुझे अभी डेट नहीं पता है, लेकिन थोड़ा सा you know तब तक की आपकी लाइफ में ये साइकिल है और उसके बाद काफ़ी चीज़ें जो है वो बेटर हो जाएंगी, काफ़ी चीज़ें जो है वो अच्छी हो जाएंगी। मैं जनवरी के फुल मून की, फुल मून की जो रीडिंग है वो ऑलरेडी कर चुकी हूँ, आप लोग चाहो तो देख लो उसको भी, हो सकता है कुछ मैसेजेस वहाँ पर हों आप लोगों के लिए। ओके ऑप्शन फर्स्ट, लेकिन यस मुझसे प्रॉमिस करके जाओ, अभी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखो I promise प्रिया, मैं अपना पूरा ख्याल रखूँगी या रखूँगा।
और मैं खुश हूँ, मैं खुश, मैं पूरी खुद को खुश रखने की कोशिश करूँगा। ये आप लोगों को मैसेज करना है, ओके? और ऐसा नहीं बस कर दिया प्रॉमिस और चले गए, उसे निभाना भी है, ठीक है ना? सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की रीडिंग। गॉड ब्लेस you. और मैं आपसे कह रही हूँ सब ठीक हो जाएगा, थोड़ा सा समय को समय दो, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है? सो, ये है आप लोगों की रीडिंग और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना, कैसी रीडिंग लगी, क्या कुछ सीखने को यहाँ पर आप लोगों को मिला। और लाइक ज़रूर कर दें रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye. Hello option two. सो अगर आप लोगों ने ये पायरेट का स्टोन एंड साथ में ये एनिमल गार्जियन का कार्ड चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं February का मंथ आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या कुछ गाइडेंस है, क्या कुछ एडवाइस है। सो ये कार्ड को यहाँ पर साइड से रख देते हैं एंड ये स्टोन को भी, एंड देख लेते हैं क्या कुछ लेकर आ रहा है ये February का month option two. Okay so shuffle कर लेते हैं cards. Option two, please universe guide me for option two. Princess of Wands, mm-hmm. Three of Wands, okay, Strength, Six of Coins, Six of Wands, okay. So option two अगर बात करूँ February का मंथ कैसा रहने वाला है, काफ़ी अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर इस मंथ की जो एनर्जी है ना आप लोगों के लिए, वो है आगे बढ़ना, वो है ग्रोथ, वो है सक्सेस, वो है you know कुछ कर दिखाने की चाह, कुछ कर दिखाने का जुनून। और उसके रिलेटेड आप लोग जैसे काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हो, काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हो अपनी लाइफ में, ये चीज़ मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ यहाँ पर। और February का मंथ you know चाह है, किसी चीज़ के बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है आप लोगों के अंदर कि मुझे अपना नाम बनाना है, मुझे खुद को प्रूफ करके दिखाना है। और February के मंथ में यही सब ऑप्शन, ऑप्शन टू आप लोगों के लिए चलने वाला है। और यहाँ पर साथ में मैं ये भी देख रही हूँ कि आपके जो भी स्किल्स हैं, जिन भी चीज़ों के ऊपर आप काम करते हो, जिससे भी you know career path है या प्रोफेशन है या कोई भी क्रिएटिविटी आप करते हो, आप उसमें और ज़्यादा एनहेंसमेंट लेकर आ रहे हो, you know और ज़्यादा उसमें जैसे परफेक्शन आप लेकर आ रहे हो, और ज़्यादा उसमें अम, जैसे आर्टिस्ट वाली यहाँ पे एनर्जी है उसको और ज़्यादा निखार रहे हो, अपने स्किल्स को और ज़्यादा यहाँ पर पॉलिश कर रहे हो, वो चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। साथ में February के मंथ में मैं ये भी देख रही हूँ कि कहीं दूर से कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आ सकती हैं, कहीं जाने का आपको काम पड़ सकता है, ट्रैवल आप लोगों का रह सकता है, लेकिन ट्रैवल जो भी रहेगा वो करियर के रिलेटेड ही रहेगा।
ऐसा मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि करियर के रिलेटेड आप बिजनेस कर रहे हो या आप जॉब कर रहे हो तो आप उसके रिलेटेड यहाँ पे ट्रैवल कर रहे हो, या आप किसी और दूसरी सिटी में इंटरव्यू देने जा रहे हो, आप जॉब की तलाश में जा रहे हो, या स्टूडेंट हो तो आप कहीं और स्टडी करने जा रहे हो और साथ ही साथ अपना पार्ट टाइम कुछ ना कुछ काम भी कर रहे हो, तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रही हैं। लेकिन February का मंथ ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा जैसे एनर्जी से आप लोगों के लिए भरा रहेगा, काफ़ी ज़्यादा आप लोग मोटिवेटेड यहाँ पर इस मंथ आप लोग रहोगे, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक एनर्जी मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रही है। अबंडेंस की तरफ आगे बढ़ रहे हो, ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हो, यही मुझे ओवरऑल आप लोग के लिए नज़र आने वाला है। एंड हो भी क्यों ना, क्योंकि आपने पायराइट को चूज़ किया, you know जो भी चीज़ें यहाँ पर मैं एक्सप्लेन आपको कर रही हूँ ना, पायराइट इन सब में आपको हेल्प करता है। You know आपने आजकल तो ये इतना फेमस हो चुका है कि हर जगह इसकी बात हो रही है। डेफिनेटली आप लोग भी चाहो अपने लिए तो पायराइट ज़रूर ले सकते हो। पायराइट का ब्रेसलेट आप लोग ज़रूर वेयर कर सकते हो। मेरे पास you know मेरे पास पेंडेंट्स भी हैं, ब्रेसलेट्स भी हैं, कुछ दिन में स्टोन्स भी अवेलेबल हो जाएंगे, आपकी चॉइस है, आप कहीं और से भी लेना चाहो तो बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन ये पायराइट आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सो पायराइट ऑप्शन टू आप लोग अपने लिए ज़रूर लें, मैं ये कहूँगी। और देखते हैं यहाँ पे कुछ कार्ड्स। <clears throat> ऑप्शन टू, यहाँ पे ज़्यादा कुछ और है ही नहीं है बताने का। <laughs> ओवर मतलब सारा कुछ यहाँ पे अच्छा अच्छा ही चल रहा है। तो बस यही है कि अपने मन में से टेंशन को हटा दो और बस आपका कर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आपके एक्शंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, वो तो उन्हीं पे ध्यान दो। ओके, अभी देखते हैं हेल्थ कैसी रहने वाली है ऑप्शन टू आप लोगों की इस month. King of wands, again energy, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक आप लोग रहने वाले हो। एंड यहाँ पे वॉन्ड्स की बहुत ज़्यादा एनर्जी है, फायर एनर्जी आप लोग आप लोग के अंदर बहुत ज़्यादा रहेगी। हो सकता है एरीज, लियो, सजिटेरियस हो, अगर नहीं भी है तो भी फायर एनर्जी आप लोग के अंदर बहुत रहेगी। मैंने कहा ना, कुछ कर दिखाने का जुनून, आप लोग बहुत काम करने वाले हो, बहुत मेहनत करने वाले हो, यही चीज़ आप लोगों के लिए आ रही है। और देखते हैं फाइव ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, हम्म, ओके, एक और कार्ड देखते हैं। ओके, सो अगर मैं यहाँ पर करियर की बात करूँ ऑप्शन टू, तो यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स और एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आ रही है। लाइक आप लोग बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हो आपकी लाइफ में, लेकिन इस महीने हो सकता है किसी तरीके का स्कैम या कोई आपको चीट करने की कोशिश करे या कोई आपको भटकाने की कोशिश करे, तो यहाँ पे आप लोगों के लिए पहले से अलर्ट ये है कि आप लोग सावधान रहें भाई, अवेयर रहें अपनी लाइफ में, आंखें बंद करके किसी पर भी ट्रस्ट नहीं करें, अपनी पर्सनल डिटेल्स को सेफ रखें, सिक्योर रखें, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। और बहुत बारी क्या होता है ना कि हम बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं, हम ग्रो कर रहे हैं अपनी लाइफ में, तो कभी-कभी लोगों की भी नज़र सी लग जाती है, है ना। और फिर क्या होता है, बीमार पड़ गए, या जैस जितने अच्छे से जितना स्मूथ you know तरीके से काम चल रहा था वो नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर आपको ये कहा जा रहा है कि एक तो आपको खुद को नेगेटिव एनर्जी नेगेटिव एनर्जी मतलब नज़र वगैरह, इन सब चीज़ों से एक तो आपको खुद को प्रोटेक्ट करके भी रखना है, खुद को बचा कर भी रखना है है ना? और दूसरा अवेयर भी रहना है, अलर्ट भी रहना है। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए कही जा रही है और इस चीज़ को आप ध्यान में रखना अभी से जब आप इस रीडिंग को देख रहे हो तभी से, क्योंकि आप बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हो। अपने कान के पीछे काला टीका लगा के भाई डेली शुरुआत करना दिन की। वैसे तो आप पायराइट अगर रखते हो तो पायराइट भी आपको प्रोटेक्ट करता है और ज़्यादा प्रोटेक्शन चाहिए तो फिर ब्लैक टर्मलिन अपने पास रखो, ठीक है। ब्लैक टर्मलिन से ये है ब्लैक टर्मलिन, तो आप इसका भी ब्रेसलेट पेंडेंट किसी भी तरीके से इसे अपने पास रखो, रफ स्टोन रखो, किसी भी तरीके से इसे अपने पास आप लोगों को रखना है, ठीक है ना। बाकी रिलेशनशिप की बात करूँ तो यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी आप लोगों के लिए आई है एंड टू ऑफ कप्स अपने आप में ही हार्मनी का कार्ड है, <laughs> प्यार का कार्ड है, हीलिंग का कार्ड है। So definitely option two relationship wise ये मंथ आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। और जो भी लोग यहाँ पे रिलेशनशिप में हैं, आपका बॉन्ड यहाँ पे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहा है, एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट मन में जो है वो और ज़्यादा बढ़ रही है। तो ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है। ओवरऑल सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, जस्ट नज़र से खुद को सेफ एंड सिक्योर रखना है और दूसरा अवेयर रहना है। जल्दी किसी पर भी ट्रस्ट जो है वो आप लोगों को नहीं कर लेना, इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखना। ओके, अभी और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन टू, मैं शफल कर लूँ फिर ही लूँगी। Option two, heart chakra transformation, firm foundation. Okay okay, so यहाँ पे पहला कार्ड आप लोगों के लिए आया है ऑप्शन टू हार्ट चक्रा का, और यहाँ पे आप लोगों से कहा जा रहा है कि भाई अपने हार्ट चक्रा को हील करें। देखो अभी लाइफ में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन हमारे हार्ट चक्रा you know हो सकता है कुछ पुरानी चीज़ें हों जो आपकी लाइफ में थोड़ी सी स्टक हों, या कुछ भी यहाँ पे बिलीफ्स हो पहले क्या कुछ भी हो। बेसिकली यहाँ पे कहा जा रहा है अपने हार्ट चक्रा के ऊपर काम करें, सेल्फ लव के ऊपर काम करें, हार्ट चक्रा के ऊपर आप लोग ध्यान करो, मेडिटेट करो। इस चक्रा की कुछ स्पेसिफिक एफर्मेशंस रहती हैं वो आप अपने लिए डेली बेसिस पे चैन करो। जैसे जैसे आपका हार्ट चक्रा और ज़्यादा you know activate होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, आपकी मैनिफेस्टेशंस जो है वो और जल्दी पूरी होंगी। और हो सकता है कि क्योंकि मैंने बोला ना आर्टिस्टिक क्वालिटी, तो वो कहीं ना कहीं हमारे सैक्रल चक्रा, हमारे हार्ट चक्रा से ही रिलेटेड होती हैं। तो इसलिए भी यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने हार्ट चक्रा के ऊपर काम करो, इसकी एनर्जीज़ को बैलेंस करो।
और आपके लिए अच्छा रहेगा और ज़्यादा आप, आपकी लाइफ में एक तरीके से खुशियाँ आएंगी, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। इसके साथ यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन का आप लोगों के लिए कार्ड आया है, तो भाई ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर है। कुछ चीज़ों को करने का तरीका यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन थोड़ा बहुत you know कभी-कभी तो हो ही जाता है कि कोई डिफ़िकल्टी आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई परेशानी आ रही है। तो कुछ चीज़ों की यहाँ पे एंडिंग भी है और कुछ नई चीज़ों की शुरुआत भी है, दोनों ही चीज़ें हैं यहाँ पर इस मंथ आप लोगों के लिए। लेकिन ये जो एंडिंग है मुझे बहुत ज़्यादा पेनफुल एंडिंग नज़र नहीं आ रही है। सिंपली आप एक फ़ेज़ से दूसरे फेज़ में मूव ऑन कर रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, मुझे यही यहाँ पर नज़र आ रहा है, खुशी-खुशी आगे बढ़ रहे हो। इसके साथ में यहाँ पे फर्म फाउंडेशन का कार्ड है। यहाँ पे एक चीज़ ऑप्शन टू आप लोगों के लिए कही जा रही है कि कभी-कभी जब हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं, सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो हम ना कुछ चीज़ें जल्दीबाजी में कर देते हैं, जल्दीबाजी में हम कुछ फैसले ले लेते हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि थोड़ा पेशेंस रख के, थोड़ा धैर्य रख के ही आपको डिसीज़न लेने हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है। चाहे थोड़ा सा चीज़ों में देरी हो जाए, लेकिन जो भी कुछ कर रहे हो वो फर्म होना चाहिए, वो सॉलिड होना चाहिए, उसकी नींव जो है वो जल्दीबाजी पर नहीं रखी होनी चाहिए। तो आप इत्मीनान से आगे बढ़ें, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। ज़्यादा शो ऑफ वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके बाद अगर देखो फोर फोर थर्टीन से भी फोर ही बन जाता है, तो ट्रिपल फोर की यहाँ पे एनर्जी आप लोगों के लिए हो गई। एंड फोर नंबर एक तरीके से स्टेबिलिटी का ही है, है ना, प्रोटेक्शन का ही है। तो ऑफकोर्स स्टेबिलिटी यहाँ पे आपकी लाइफ में आ रही है, आप लोग सेफ हो, प्रोटेक्टेड हो, लेकिन अवेयर तो रहना ही पड़ेगा। ज़्यादा एक्साइटमेंट में गलत डिसीज़न बिल्कुल भी नहीं लेने हैं, है ना। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है। बाकी तो वो ट्रिपल फोर ये भी बताता है कि एंजल्स आपके साथ हैं, आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, है ना, आपको वॉच कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर है। चलिए अभी और देख लेते हैं यहाँ पर क्या गाइडेंस है। ऑप्शन टू आप लोग के लिए पायराइट बहुत अच्छा रहेगा। Option two, please universe guide me for option two. Lady, enjoy growth and reap rewards. मैंने कहा ही <laughs> फेब के मंथ में काफ़ी ग्रोथ रहने वाली है आप लोगों की। See your seeds grow, spring, wow, again growth की बात यहाँ पे हो रही है। Drum, dream and journey. Hmm, एक नई लाइफ की शुरुआत है क्लियरली आप लोगों के लिए ऑप्शन टू। एक नए सफ़र पर आगे बढ़ रहे हो, अब बहुत कुछ नया होने वाला है, बहुत कुछ एक्साइटिंग आप लोगों की लाइफ में होने वाला है। जो भी मेहनत आपने पास्ट में करी थी कहीं ना कहीं उसका फल अब आपको मिलने जा रहा है। और जैसे यहाँ पे क्या कहा जा, कहा जा रहा है, अपने दिल को थामे रखो, अपने कदमों को थामे रखो। कभी-कभी देखो सबके लिए नहीं होगा ये मैसेज, कुछ लोगों के लिए होगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमें बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलती है ना, तो हम बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट में भी थोड़े से परेशान हो जाते हैं, है ना। मतलब कुछ मन का सा नहीं हुआ तो परेशान हो गए, कुछ एकदम अच्छा हो गया मन का सा हो गया तो भी मतलब ज़रूरत से ज़्यादा ही खुश हो गए। या बेसिकली क्या होता है, लाइफ में बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है, खुशी में भी और दुख में भी। और वही आप लोगों ने यहाँ पे अपने जीवन में अभी क्या है, कल, कला सीखनी है, है ना। सही तरीके से डिसीज़न लेने हैं, सही तरीके से आगे बढ़ना है, जल्दीबाजी में कुछ भी नहीं करना, आराम से इत्मीनान से चीज़ों को करना है। ये बस यहाँ पर आप लोगों को कहा जा रहा है, ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कुछ चीज़ों का, बाकी सब कुछ यहाँ पे बहुत अच्छा है। और एक और मैसेज मुझे मिल रहा है यहाँ पे कि इस तरीके से काम करना है कि आपका भी भला हो और सबका भला हो। पता नहीं अब ये मैसेज आपसे कैसे रेजोनेट करेगा, लेकिन ऐसे ही मैसेज मिला है कि ऐसे ही काम करना है कि आपका भी भला हो और सबका भी भला हो। प्रकृति के विरुद्ध कोई काम नहीं करना। मतलब कि कभी-कभी हम अपना फ़ायदा सोच के कुछ डिसीज़न ले लेते हैं, कुछ काम कर लेते हैं, लेकिन किसी और का नुकसान हो रहा हो तो किसी की you know हाय, किसी की बद्दुआ, किसी की नेगेटिविटी लेके काम नहीं करना। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है, ठीक है ना। बाकी और देख लेते हैं यहाँ पे लास्ट क्या गाइडेंस है। Option two, luck is on your side. तो भाई भाग्य आपका साथ दे रहा है, भाग्य आपके साथ है, ठीक है ना। इस टाइम को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है ऑप्शन टू, you know इस तरीके से बार बार एनर्जीज नहीं मिलती है। मतलब यहाँ पे आप सारे प्लैनेट्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं, किस्मत आपका साथ दे रही है, एंजल्स आपका साथ दे रहे हैं, तो कुछ कर दिखाना है बस इस टाइम को you know पूरे तरीके से यूटिलाइज करना है। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। अपना ज़रा सा भी वक्त बर्बाद नहीं करना। If I climax approaches, तो कुछ चीज़ों का थोड़ा सा यहाँ पे you know चीज़ें थोड़ी सी ड्रामेटिक रह सकती हैं कुछ चीज़ों में, कुछ लोगों के ट्रू फेसेस आपको रिवील हों, कुछ रियलिटीज़ आपके सामने आए, तो घबराना मत भाई। देखो ज़िंदगी है, हर तरीके के एक्सपीरियंस रहते हैं, हर तरीके के इंसिडेंट रहते हैं, मैंने कहा ना, खुद को बैलेंस रखना हमें सीखना है, खुद को बैलेंस रखने की कला सीखनी है यहाँ पर, और उसी के साथ आप लोगों को काम करना है। यही चीज़ यहाँ पे आपसे कही जाए। सो फैब का मंथ ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप लोगों की लाइफ में कहीं ना कहीं लेकर आ रहा है। सो इस एनर्जी को आप लोगों को अपने लिए क्लेम करना है एंड <laughs> मुझे ज़रूर बताइएगा रीडिंग आप लोगों को कैसी लगी, क्या कुछ यहाँ से आपको सीखने को मिला, जानने को मिला, कौन सी बातें आप लोगों को अच्छी लगी। और लाइक ज़रूर कर देना रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर Crystals परचेज़ करना चाहते हो या पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो तो Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर मुझे मेल कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।